नमस्कार, मैं हूं आंचल और आप देख रहे हैं DB Live की special report. हजार मोदी अगर फूंक मारे तब भी हिला नहीं सकते। एक बड़ा बयान Ram Mandir की सियासत पर सामने आया है। बयान है एक Shankaracharya का। बयान किसने दिया और किस तरीके से मोदी को सीधे चुनौती दी है, ये हम आपको आगे सुनाएंगे और बताएंगे कि किस तरीके से Ram Mandir पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और bjp फंस चुकी है, घिर चुकी है। और इसीलिए खबर ये आ रही है अंदर खाने से कि अब 2024 के लिए मुद्दा भी बदलने की तैयारी bjp कर रही है। अब ऐसे में congress ने कैसे करारा हमला bjp पर बोल दिया है। दरअसल ये पूरे मामले की शुरुआत bjp ने ही की। bjp ने Ram Mandir का उद्घाटन समारोह लोकसभा चुनाव से पहले रखा ताकि वो इस पर सियासत कर सके और इस पर congress पर वो किसी न किसी तरीके से हमले कर सके। लेकिन जो हमला bjp के तरफ से congress पर किया गया वो हमला अब congress bjp पर कर रही है। congress पर जो बातें bjp के द्वारा कही जा रही थी, अब पलटवार congress bjp पर कर रही है और congress ने पूरी तरीके से bjp और मोदी सरकार को Ram Mandir के मुद्दे पर घेर लिया है और इसके साथ ही सीधी चुनौती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी मिल रही है। इसके साथ आप देख रहे हैं कि जो धर्मगुरु हैं, जो महात्मा हैं, जो संत हैं, वो भी सरकार के खिलाफ आ गए हैं। तो एक तरीके से कहा जाए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और bjp जो ये प्लानिंग कर रही थी, वो सोच रही थी कि Ram Mandir का मुद्दा बहुत बड़ा होने जा रहा है, उसे इससे फायदा होगा, अब वो इस पर घिर चुकी है और इसके लिए किस तरीके से मोदी की आलोचना भी शुरू हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सीधी चुनौती किस तरीके से मिल रही है और हजार मोदी आ जाएं लेकिन हिला नहीं सकते, ये बड़ा बयान सामने आ रहा है। और इसी बीच प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है congress की तरफ से। congress को हिंदू विरोधी बताया जा रहा था bjp की तरफ से। कहा यह गया कि जो आमंत्रण पत्र भेजे गए हैं उस पर congress की तरफ से जवाब आया कि हम 22 जनवरी को जो Ram Mandir का उद्घाटन समारोह हो रहा है वहां पर हम शामिल नहीं होंगे। congress की तरफ से यह बताया गया कि आधा अधूरा मंदिर है, जब Shankaracharya नहीं जा रहे हैं तो हम क्यों बारह जनवरी, बाईस जनवरी को जाएं। यह बड़ा बयान congress की तरफ से आया। उसके बाद bjp इसको मुद्दा बनाकर हमले करने bjp शुरू कर देती है, क्योंकि bjp की मंशा यही थी कि आमंत्रण पत्र जो है वो congress को दिया जाए और एक तरीके से अगर आमंत्रण पत्र वो स्वीकार कर लेते हैं तब भी इस पर पॉलिटिक्स करेंगे और अगर नहीं करते तो एक बड़ा मुद्दा बनाकर इस पर सियासत की जाएगी और Ram Mandir का मुद्दा बनाकर लोकसभा चुनाव में सीटें कुछ बढ़ जाएंगी। लेकिन अब bjp इस पर congress के निशाने पर आ गई है। congress ने तमाम वो सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं जो जनता भी bjp से पूछ रही है। Ram Mandir बन रहा है, उसका उद्घाटन समारोह है और वहां पर कौन आएगा कौन नहीं आएगा ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कैसे डिसाइड कर सकते हैं, वो वीवीआईपी लिस्ट कैसे जारी कर सकते हैं। यही सवाल जो जनता पूछ रही है वही congress ने भी उठाए हैं। congress ने इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और congress के प्रवक्ता पवन खेड़ा, उन्होंने कुछ ऐसे सवाल दाग दिए हैं जिससे मोदी के पसीने छूट रहे हैं, जिससे bjp पूरी तरीके से घिर गई है। पवन खेड़ा ने क्या कुछ कहा है और किस तरीके से bjp पर हमला बोलते हुए उन्होंने सवाल खड़े किए हैं, सबसे पहले वो आपको सुनाते हैं, सुनिए।
हम जानना चाहते हैं कि मंदिर में कौन आए कौन ना आए, ये बताने वाले आप कौन हैं? प्रभु राम जब अयोध्या लौटे तो आम प्रजा उनके स्वागत के लिए उमड़ पड़ी थी। प्राण प्रतिष्ठा में वीवीआईपी की एंट्री लगाने वाले आप कौन हैं कि ये आएगा वो नहीं आएगा? जब हमारे जो सर्वोच्च धर्मगुरु हैं हिंदू धर्म के, वो विधिवत रामनवमी को प्राण प्रतिष्ठा करना चाहते थे, तो फिर ये पूरा कैमरों की फौज लेकर आधी अधूरी प्राण प्रतिष्ठा करने वाले आप कौन हैं? ये हम बार-बार पूछ रहे हैं। हैरानी की बात है, बचपन से सुनते आए कि भाई राम की वजह से हम इस दुनिया में आए, उनकी उंगली पकड़कर चलना चलते हैं हम, लेकिन हमने विज्ञापन देखे कि कोई और है जो राम, भगवान राम की उंगली पकड़ के चला रहा है। अरे आप कौन है साहब? इतना बड़ा कद हो गया आपका कि आप भगवान से ऊपर हैं, आप Shankaracharya से ऊपर हैं, आप हिंदू धर्म से ऊपर हैं। आपने पूरे के पूरे अपने कैबिनेट में आप अकेले दिखेंगे, चुनाव आयोग पे आप नियंत्रण करेंगे, मीडिया पे आप नियंत्रण करेंगे, सीएजी आप नियंत्रण करेंगे, अब धर्म क्षेत्र में भी आप ही नियंत्रण करेंगे।
तो सुना आपने, congress प्रवक्ता ये कह रहे हैं कि आप हैं कौन, आप क्यों डिसाइड कर रहे हैं कि कौन आएगा कौन नहीं आएगा, कौन शामिल होगा कौन शामिल नहीं होगा। एक तरफ जो Ram Mandir आंदोलन से जुड़े हुए इनके बड़े नेता हैं, जो वरिष्ठ नेता हैं, वो आंसू छलका रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि हमें बुलाया नहीं जा रहा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी घर पर रहने की अपील कर रहे हैं। दूसरी तरफ ये डिसाइड कर रहे हैं कि कौन आएगा कौन नहीं आएगा और उन नेताओं को, विपक्ष के उन नेताओं को बुलाया जा रहा है जिससे उस पर सियासत कर सकें, जिससे उस पर सवाल खड़ा कर सकें और ये बता सकें कि ये हिंदू विरोधी हैं इसीलिए नहीं आ रहे हैं। अब इस पर करारा जवाब दिया है Shankaracharya ने। चारों शंकराचार्यों ने यह घोषणा कर दी है कि हम Ram Mandir उद्घाटन समारोह में नहीं जा रहे हैं। वजह यही है कि 22 जनवरी को दीपावली मनाने के लिए कहा जा रहा है bjp की तरफ से, आरएसएस की तरफ से, और bjp आरएसएस जो कुछ भी 22 जनवरी को कर रही है वो एक तरीके से राजनीतिक लाभ के लिए किया जा रहा है, इसीलिए इस पर मनाही जो है वो शंकराचार्यों की तरफ से भी हो रही है। उनका ये कहना है कि आमंत्रण तो आया, एक और भी किसी के साथ आप आ सकते हैं, एक लोग को आप अपने साथ ला सकते हैं, एक और व्यक्ति आपके साथ आ सकता है, लेकिन मैं नहीं जा रहा हूं। ये बड़ा ऐलान उनके तरफ से किया गया और जिसके बाद अगर देखा जाए तो सोशल मीडिया पर bjp IT cell के तरफ से, bjp के जो कार्यकर्ता हैं, उनके नेता हैं, उनके तरफ से शंकराचार्यों पर सवाल उठाने शुरू हो गए और किस तरीके से तमाम अपशब्द उनके बारे में कहे जा रहे हैं। अब ऐसे में Shankaracharya ने दो टूक सुना दी है उन तमाम कार्यकर्ताओं को, तमाम नेताओं को जो दिन रात मोदी मोदी करते हैं, उनको बता दिया है कि ऐसे हजार मोदी आ जाएंगे तब भी हिला नहीं पाएंगे। क्या कुछ उन्होंने कहा है, चलिए आपको सुनाते हैं, सुनिए।
एक अरब संतानवे करोड़ उनतीस लाख उनचास हजार एक सौ चौबीस वर्षों की हमारी श्रीमन नारायण से लेकर अब तक की गुरु परंपरा है। श्रीमद् भगवद गीता के आठवें अध्याय के अनुशीलन से यह तथ्य निकला। श्रीमन नारायण से दसवें स्थान पर आदि Shankaracharya हुए। आदि Shankaracharya के बाद मेरा एक सौ पैंतालीसवां स्थान है। श्रीमन नारायण से एक सौ पचपनवां स्थान है। स्थान तो एक सौ पचपनवा ही है, लेकिन वर्ष की दृष्टि से अंकन करें तो एक अरब संतानवे करोड़ उनतीस लाख उनचास हजार एक सौ चौबीस वर्षों की हमारी गुरु परंपरा है। हजार मोदी आकर के भी फूंक मारे, हिला डुला नहीं सकते।
तो आपने सुना Shankaracharya निश्चलानंद सरस्वती का ये बयान था, बड़ा बयान उनका आया है और ये भी उन्होंने बता दिया है कि कितनी पुरानी परंपरा हमारी है और जिस तरीके से हमले किए जा रहे हैं इससे कुछ नहीं होने वाला। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में भी जो दो टूक बातें उनके द्वारा कही गई हैं, उन लोगों को देखना चाहिए, उन लोगों को सुनना चाहिए जो दिन रात शंकराचार्यों पर हमले कर रहे हैं, जो ये कह रहे हैं कि Shankaracharya जो हैं वो congress के समर्थन में आ गए हैं, उन पर तमाम लांछन लगाए जा रहे हैं, उन पर तमाम सवाल उठाए जा रहे हैं। उन लोगों को भी देखने की जरूरत है कि हिंदू धर्म क्या है, सनातन धर्म क्या है और जो धर्म गुरु हैं वो आखिर क्यों इस तरीके से बातें कर रहे हैं। क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही सबसे बड़े Shankaracharya हो गए? हालाँकि यह सवाल जो है विपक्ष के नेता उठा रहे हैं, संजय राउत ने भी यह सवाल उठाया है और तमाम नेता इस पर इस तरीके से बयानबाजी जो है वो कर रहे हैं और bjp को घेर रहे हैं। लेकिन जो कुछ Shankaracharya ने कहा कि हजार मोदी भी आ जाएं तब भी हिला नहीं पाएंगे, ये बात bjp को समझ लेनी चाहिए कि आज अपने राजनीतिक फायदे के लिए Ram Mandir को मुद्दा वो बना रहे हैं, एक तरीके से लोगों की आस्था के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, लेकिन इसका परिणाम क्या होगा ये आने वाले दिनों में bjp और आरएसएस दोनों को भुगतना पड़ेगा। और इसीलिए Shankaracharya जो कह रहे हैं उनकी बातों को ध्यान से सुना जाना चाहिए। अब इसके साथ ही Shankaracharya ने आगे भी बयान दिया कि मुझे अयोध्या जाने से कोई परहेज नहीं है, वहां जाने से कोई परेशानी नहीं है। परेशानी जो है वो वो बता चुके हैं कि अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर रहेंगे, अगर वहां पर मैं जाऊंगा, मेरा क्या पद है, वहां पर बैठकर अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उद्घाटन करेंगे तो मैं क्या ताली बजाऊंगा। ये बड़ा बयान उनका आया है। चलिए सुनाते हैं आगे उन्होंने क्या कुछ कहा और किस तरीके से ये कहा कि मेरा वहां जाना उचित नहीं है। सुनिए।
Ram Mandir का आमंत्रण मिला।
कोई आया था कि आप एक व्यक्ति को लेकर जा सकते हैं, मुझे क्या जरूरत है जाके प्रधानमंत्री को हाथ जोड़ने की जरूरत क्या है? वहां जाकर Shankaracharya का क्या स्थान होगा? अगर मैं पहुंच ही जाऊंगा तो मोदी जी का क्या स्थान होगा? विचार नहीं तो यह समझ गए। मैं पहुंच जाऊंगा तो मोदी जी का क्या स्थान होगा, या मोदी जी का स्थान होगा तो Shankaracharya को क्या देगा? ऐसे ऐसे कर लेंगे और मुझे क्या जरूरत है? जब
आप बाईस को जाएँगे अयोध्या?
हम्म?
बाईस तारीख को अयोध्या जाएँगे जनवरी।
मैंने कह दिया नहीं जाऊँगा, मेरा कार्यक्रम पहले से बना हुआ आगे अयोध्या से मुझे परहेज नहीं है, राम जी से मुझे परहेज नहीं है, समझ गए ना। अयोध्या में जाता रहता हूँ, लेकिन उस उत्सव में मेरा सम्मिलित होना उचित भी नहीं।
तो आपने सुना, Shankaracharya ने उन लोगों को जवाब दे दिया है जो लोग सवाल खड़ा कर रहे थे कि मुझे Ram Mandir से परहेज नहीं है, मुझे अयोध्या जाने से परहेज नहीं है, मुझे प्रभु श्री राम से परहेज नहीं है और मैं जाया करता हूं, लेकिन जो कुछ अब हो रहा है उससे परहेज है। दरअसल सवाल यहाँ पर इसलिए खड़ा हो रहा है क्योंकि जो भी महात्मा संत थे उनका ये कहना था कि रामनवमी के शुभ अवसर पर प्रभु श्री राम को विराजमान करना चाहिए था, प्राण प्रतिष्ठा उसी दिन हो जाती, Ram Mandir बन रहा है, हमारे पास वक्त है और भव्य Ram Mandir बनकर तैयार हो जाता, तब ये पूरी जो जिस तरीके की तैयारी अब चल रही है वो हो जाती। लेकिन आप समझ रहे हैं ना, लोकसभा चुनाव है और लोकसभा चुनाव से पहले ये बड़ा इवेंट तो करना ही था ताकि लोकसभा में सीटें आ सके। और मुद्दा क्या होगा 2024 के लिए, सबसे बड़ा मुद्दा क्या होगा? वो मुद्दा तो 2024 के लिए Ram Mandir ही बनना था ना, इसीलिए इस तरीके से इवेंट रखा गया। और आज जो कुछ भी हो रहा है ये bjp और आरएसएस के इशारे पर हो रहा है और इसीलिए सवाल यहाँ पर खड़े किए जा रहे हैं कि आज हिंदुओं को बांटकर, आज समाज को बांटकर आप अपनी सियासत कैसे कर रहे हैं? आप चंद वोटों के लिए, चंद फायदे के लिए आप समाज को बांट रहे हैं, आप हिंदुओं को बांट रहे हैं। आप ये कह रहे हैं कि इस संप्रदाय का ये मंदिर है और वो संप्रदाय का वो मंदिर है। जो प्रभु श्री राम पूरे विश्व के हैं, आप उन्हें कैसे बांट सकते हैं? और जो bjp के हाँ में हाँ ना मिलाए वो हिंदू ही नहीं है, आप कैसे डिसाइड कर सकते हैं? अब इसी पर congress की प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने भी दो टूक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी bjp को सुना दिया है। क्या कुछ उन्होंने कहा है, सुनिए।
अंतिम बात एक यही कहना चाहती हूं यहां पर, भाजपा ने इस देश को बहुत तरीके से बांटा। भाजपा ने जाति में, भाजपा ने लैंग्वेज पर, बोलने पर, आप किसकी पूजा करते हैं, कौन सी वेशभूषा पहनते हैं, हर तरह से बांटने का प्रयास किया। लेकिन पहली बार भाजपा ने सनातन धर्म, धर्म को ही संप्रदायों में बांट दिया। कुछ जो वक्तव्य भाजपा के और उनके लोगों के अयोध्या से आ रहे हैं, सुन लीजिए तो लगेगा सम, स, सनातन धर्म को संप्रदाय में बांटने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया है। congress पार्टी व्यक्तिगत आस्था को सर्वोपरि मानती है। congress पार्टी ने हमेशा कहा है और हम हमेशा मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, जैसा कि पवन जी ने यहां पे कहा, गिरजाघर गए हैं और आगे भी आस्था के अनुसार जाते रहेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, उत्तर प्रदेश congress कमेटी 15 तारीख को सारी कमेटी, वहां के तमाम नेता जनरल सेक्रेटरी इंचार्ज के साथ अयोध्या दर्शन के लिए जा रहे हैं, तो किसी पर कोई पाबंदी नहीं है। यह व्यक्तिगत इनविटेशन आया था क्योंकि वहां पर इतना विभत्स राजनीतिकरण देखा गया। हमने 22 तारीख को जाने से इनकार किया। हम, हम सबको स्वतंत्रता है, अगर मैं और पवन जी भी जाना चाहें हमें पूरी स्वतंत्रता है जो पार्टी को है, हम में से कोई कभी भी जा सकता है।
तो इसका जो विभत्स रूप दिया जा रहा है, जो आक्रोश है, उस आक्रोश पर दो चार शोज ये भी होने चाहिए कि हमारे Shankaracharya इसका बहिष्कार क्यों कर रहे हैं, क्योंकि Shankaracharya का अपमान हिंदू धर्म के अनुयायियों का अपमान है।
तो आपने सुना congress प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत को, और वो ये बता रहे हैं कि bjp किस तरीके से हिंदुओं को बांट रही है, सनातन धर्म को ही बांट दिया bjp ने। चंपत राय का बड़ा बयान सामने आया था, आपने देखा था, उनका ये कहना था कि ये मंदिर जो बन रहा है, प्रभु श्री राम का जो मंदिर बन रहा है, वो रामानंद संप्रदाय का है और जो शैव है, जो शाक्त है, उनका है ही नहीं, इसीलिए Shankaracharya नहीं आ रहे हैं। अब आप सोचिए, जिनके हाथ में ये जिम्मेदारी है कि समाज को एकजुट करके वो आगे उन्हें ले चले, जो मार्गदर्शन दिखाने के लिए बिठाए गए हैं, वो इस तरीके से बातें कर रहे हैं। आज ये अगर हिंदू धर्म है, हिंदू जो सनातन धर्म है, जिसकी बात चल रही है, जिसकी चर्चा चल रही है इस वक्त और जिस पर राजनीति की जा रही है, वो किसी संगठन से नहीं चल रहा है, वो किस, किसी संगठन के विचारधारा से नहीं चलेगा, वो अपने धर्म के अनुसार चलेगा। जो धर्म कहता है उसके अनुसार वो चलेगा, जो शास्त्र है उसके अनुसार चलेगा। आज अगर bjp और आरएसएस कहेगी कि ऐसा नहीं ऐसा है, तो उस पर कैसे मान लिया जाए? यही जनता भी कह रही है कि हम क्यों आपकी बात मान लें, हम तो धर्म के अनुसार चलेंगे, हम तो शास्त्र के अनुसार चलेंगे। यही congress भी कह रही है, यही Shankaracharya भी कह रहे हैं कि राजनीतिक अखाड़ा मत बनाइए। 22 जनवरी को जो कुछ भी हो रहा है वो एक इवेंट है और वो bjp और आरएसएस के द्वारा कराया जा रहा है, इसीलिए हम वहां पर नहीं जा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आ रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं, किसी तरीके से कोई भी आपत्ति नहीं है, वो करे, लेकिन हम वहां पर नहीं जाएंगे। congress ने भी यही कह दिया। अब इसको bjp को, को एक बड़ा जो है वो मुद्दा मिल गया इसको लेकर, और उसने यहां पर हमले करने शुरू कर दिए कि congress हिंदू विरोधी। अब ऐसे में सवाल यह है कि क्या Shankaracharya भी हिंदू विरोधी हो गए? जो धर्मात्मा है, जो संत हैं, जो महात्मा है, वो भी हिंदू विरोधी हो गए? जो जो शास्त्र को जानने वाले हैं, क्या वो भी हिंदू विरोधी हो गए? ये तमाम सवाल bjp पर दागे जा रहे हैं और पूरी तरीके से bjp Ram Mandir के मुद्दे पर घिर गई है। और जैसा कि Shankaracharya ने कहा कि हजार मोदी अगर आ जाएं तब भी अगर वो फूंक मारें तो मैं हिलूंगा नहीं, वो हिला नहीं सकते। और इसी के साथ आप समझ जाइए कि ये कुछ पल की चंद की एक घटिया राजनीति जो है वो चल रही है और जल्द ही वो समाप्त भी हो जाएगी। ऐसा इशारा जो है Shankaracharya की तरफ से दिया जा रहा है, ऐसा इशारा जो है वो जनता की तरफ से भी दिया जा रहा है। जिस तरीके से इवेंट को पूरी तरीके से bjp जो बड़ा इवेंट करने, करने जा रही थी वो फेल जब नजर आया तो इससे इशारा जो है वो मिल गया है। देखते रहिए DB Live, मैं आंचल।